वाइस आपने ये बात जरूर सुने होगी गलती इंसान से होती है बट आपने ये बात नहीं सुने होगी कि गलती अल्गोर्तम से होती है कहने का मतलब है कि अगर आप अपने इंस्टाग्राम रिल्स पर कोई भी गलती करते हो बट algorithm गलती नहीं करने का है algorithm आपकी videos viral नहीं करने का है तो आज की इस video को बनाने का मकसद यही है ताकि मैं आपको यह बता सकूँ कि आप daily pages में जो गलतिया करते हो वो अपसे ना करो क्योंकि algorithm के अंदर feelings नहीं है कि algorithm यह बोलेगा चल यार यह बंदा बहुत जाता मैनत कर रहा है इसकी एक नेख वीडियो में viral करते है नहीं भाई अगर आप यह गलती करे जा रहो ना तो भाई algorithm कभी भी आपकी video viral नहीं करने का है और भाई बालो पे जादा ध्यान मत दो अभी भी नहा क्या आया हूँ तो सोचा भाई amazing सी मैंने research करी थोरी बहुत सी और उसके बाद videos बना रहा हूँ बालो पे ध्यान मत दो कभी आप comment section में बोलो कि भाई तुम जंगनी लग रहे हो अशेव अगरा मैं करवा लूँगा बट अभी इस चर्चे पे बात नहीं करते है चर्चे पे हम बात करते है कि आपको कौन सी गलतिया नहीं करनी है तो भाई तो सबसे पहली गलती आती है जो कि मैं आपको हमेशा बताता रहता हूँ कभी भी अपनी videos खुछ से watch मत करना ठीक है और कभी भी अपनी videos खुछ से share मत करना अब ये क्यों नहीं करना है ये तो मैंना आपको कही बार बता रहता है बट एक short form में आपको बताता हूँ क्योंकि भाई काफी लोग ऐस होता है कि जो नया बंदा आया है ठीक है मेरे चैनल पर तो भाई सबसे पहले तुम्हारा welcome अब भाई बास सुलो ठीक है ना चैनल को subscribe करने की जरूत नहीं है बास सुनो आप ठीक से ठीक है तो भाई दगो आपको अपनी videos खुछ से share क्यों नहीं करनी है क्योंकि भाई आपकी इससे growth रुपती है इंस्टाग्राम का क्या कहना है इंस्टाग्राम का कहना नहीं है ये एक algorithm सी है ठीक है इंस्टाग्राम का कहना है कि भाई अगर आप अपनी videos खुछ से watch करे जारो करे जारो तो हम भाई दूसरा तक कैसे भीज देंगे ठीक है ना एक example लेता हूँ आपको कि suppose करो कि आपने खाना बनाये खालवा बनाये ठीक है आपने काफी आपके घर पर महमार आये वे हैं आपने सब के लिए हलवा बनाया और आप उसको खुद खाय जारो खुद खाय जारो तो दूसरा तक कैसे बेजोगे जाहिर से बात है तो एक example था तो इस वह से आपको खुद से अपनी वीडियो वाच नहीं करनी है और खुद से शेर नहीं करनी है ठीक है Instagram काम है Instagram करने दो अब बात आती है next वाली गलती तो वो है भाई quality मैं काफी जादा रील्स देखता हूँ काफी जादा मतलब सोरी दूसरों की रील्स सेंड करते हो ठीक है ना काफी जादा आपके ऐसे फ्रेंड्स होगे मेरे भी काफी जादा है मैं अच्छी रील्स सेंड करता हूँ तो आपने कभी कोई है तो भाई phone ढंका ले लो वो बेकार लोग है जो यह बात कहता है कि भाई सबसे जादा main content होता है मैं मानता हूँ इस बात को सबसे जादा main content होता है बड़ मैं आपको घुमिरा नहीं करना चाहता हूँ भाई quality जादा main होगी तो लोगो content देखने में easy होगा ठीक है ना समझ अब आती है अपनी तीसरी गलती वह है बाई watermark अब यह जादा लोग नहीं करते हैं काफी लोग को पता है बट काफी लोग कर देते हैं मेरे तो बाई जो इंस्टाग्राम पर मुझको डियम करते हैं उसमें से एक ना एक दो लोग यह गलती करी देते हो तो बाई आप जिस पर watermark लगवाओ और इंस्टाग्राम आपको उस वीडियो को recommend कर रहे हो आपके पास नहीं करने की बाई इंस्टाग्राम क्यों चाहेगा कि मैं किसी दूसरे platform को recommend करूँ और बाई मैं सही बता रहा हूँ अगर आप दूसरे platform का watermark reels पर upload करे जारो तो आपका account freeze भी हो स करते हो उसके बाद reels पर upload करते हो इंस्टाग्राम कहता है कि आप कहीं से भी edit करके upload करो जितने फेमस यूट्यूबर है वो बहार से edit करके डालते हैं बट इंस्टाग्राम उनकी recommended में डालती है अब वो क्यों डालती है जायद से बात है कि भाई ना वो watermark यूज करते ना को बहार से गाना edit करके डालते हैं तो इंस्टाग्राम की library से ही आपको music डालना पड़ेगा इंस्टाग्राम की library जो भी है भाई वहाँ पर आपको सारे music मिल जाएंगे तो भाई आप बहार से music मत डाला करो ठीक है अपना जो आप बहार से edit कर रहे हो ना उसकी जो volume है जब reels upload करते हैं तो उसके नीचे पता है क्या डालते हैं? हैस्टेक्स अब आप लोग बोलेगे हैस्टेक्स पर तो आपने वीडियो बना रहे है कि हैस्टेक्स डालने चाहिए हैं बट 90% यह बात मैं कहा रहा हूं 90% जो लोग मुझको follow करते हैं मैं उनकी बात कर रहा हूं उनको हैस्टेक्स के नॉलिज नहीं है कि हैस्टेक्स क्या डालने चाहिए हैं मैंने लाग बार बता है कि हैस्टेक्स आपको वीडियो से डालने हैं जाहिट सी बात आपको वीडियो से डालने हैं बट लोग क्या करते हैं जब reels upload करते हैं तो उसके नीचे हैस्टेक्स डाल कि साख सीधी बात है मैंने आपको बारी किसे समझा रहा है है हैस्टेक के ओपर कि हैस्टेक क्या आपको डाल ले है हमेशा हैस्टेक आपको वीडियो से रिलेटिड डाल ले हैं मैं आपको एक एक्जाम्पल दे रहा हूं सपोस करो कि यह यह वीडियो मैं यूटुब पर अप पर क्या mistake नहीं करने चाहिए है तो YouTube मेरी वीडियो आगे तक भेज़ेगा ही नहीं क्योंकि YouTube कहां से सर्च मारेगा जब भाई suppose करो कि जब आप YouTube पे कोई सर्च करते हो चीज ठीक है न तो YouTube करता है YouTube एक दम से crossing लेता है न तो यह देखता है कि भाई किस की वीडियो इस topic से related है तो वो कहां से दिखता है वो दिखता है है आपके hashtags से आपके title से यहां से देखता है तो Reels पर तो कोई title होता नहीं है वो आपके hashtags से देख लेगा और हैस्टेक में आपको आपने उल्ट सुल्ट भर रखा है तो कभी भी आपकी वो वीडियो Instagram recommend में नहीं पोचाने की है तो भाई अगर हैस्टेक की knowledge नहीं है तो हैस्टेक डालो ही मत और अगर हैस्टेक पर आपको पूरी knowledge चाहिए तो मैंने एक दू वीडियो बना रखी है अगर एक और चाहिए बिल्कुल बारी की से तो मुझको निचे comment करो मैं हैस्टेक पर वीडियो बनाऊँगा बट मैं पहले आपको यह रिकमेंट करूँगा कि हैस्टेक मत डालो भाई तो बस यार आज की वीडियो तो नहीं मिलते का लगली वीडियो में इसी के साथ हमेरा एक प्यार के और फिर मिलेंगे चलते चलते